Hello friends, welcome to Last Moment Tuitions. मेरा नाम उस्मान है और आज हम लोग Chemistry 2 के Importance देखने वाले हैं। ठीक है, तो एग्जाम नज़दीक आ गई है तो अपने को अभी पढ़ने का है। ठीक है, Chemistry तो Chemistry में मैं उतना ही बताऊंगा, एक एक Module वाइज जाऊंगा, ऐसा सब कुछ एक साथ नहीं बताने वाला। एक एक Module वाइज जाएंगे, उसमें क्या क्या पढ़ना है और क्या इंपॉर्टेंट है पेपर में जो पहले पढ़ना है वो देखेंगे। उसके बाद अपन देखेंगे कि क्या क्या ऊपर से पढ़ सकते हैं जो अपने का मतलब पेपर में गलती से आ भी गया तो अपन पास हो सकते हैं। ठीक है, उसको पढ़ के रखना है अपने को। पहला अपन क्या देखने वाले हैं, जो पढ़ना ही है। उसके बाद एक्स्ट्रा चीज़ें देखेंगे जो अपन पढ़ के रखेंगे तो अच्छा है अपने लिए, कि कल को इधर उधर से आ गया तो अच्छी बात है, क्योंकि होता ही है मोस्टली कि कभी जो नहीं सोचा है वो भी आ जाता है। ठीक है, तो वो सब भी देखेंगे और जो भी न्यूमेरिकल्स है जो करके जाने हैं, जो स्कोरिंग है जिसमें मार्क्स नहीं कटता है, वो बताऊंगा कौन से करने हैं आपको, और वो मस्ट है। ठीक है, वो एक आध आते हैं, वो करना ही है आपको। तो स्टार्ट करते हैं। तो भाई पहला अपना Module है, पहला और दूसरा Module है कि एप्लीकेशन, मतलब principle and application of spectroscopy. तो ये अपना जो एप्लीकेशन है और उसका जो प्रिंसिपल है, इसमें ये दोनों टॉपिक में, ये दोनों टॉपिक इसलिए साथ में लिखा गया है क्योंकि एप्लीकेशन में कुछ पूछा नहीं जाता। जहाँ तक मैंने अभी तक देखा हुआ है पैटर्न, उसके अंदर अभी तक एप्लीकेशन में कुछ भी नहीं पूछा गया है, आपको प्रिंसिपल पे ही चीज़ें आई है। ठीक है, तो अपन क्या करेंगे, प्रिंसिपल पे ही फोकस करेंगे फिलहाल, और एप्लीकेशन में दो तीन चीज़ें बता दूंगा, वो पढ़ के रखना है, बट स्टार्टिंग में नहीं, वो पढ़ेंगे लास्ट में, क्योंकि मैंने पहले ही बोला वही इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ेंगे जो मोस्टली पूछी जाती है और जिसका चांसेस है आने का। ठीक है, तो वो चीज़ पढ़ेंगे पहले, उसके बाद जो नहीं आता है और पढ़ के रखना है वो पढ़ेंगे। <coughs> ठीक है, तो अभी स्टार्ट करते हैं। तो ये लेसन में पहला क्वेश्चन है व्हाट इज़ स्पेक्ट्रोस्कोपी और उसका एडवांटेज। तो ये कैसा है, स्पेक्ट्रोस्कोपी तो आपको पढ़ना ही है, वो चीज़ है क्या, ठीक है, उसके बाद ही आपको आगे की चीज़ें समझेगी। तो स्पेक्ट्रोस्कोपी पढ़ के रखो, उसका एडवांटेजेस। ये ऐसा नहीं बोल रहा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बट इसको पढ़ना चाहिए ताकि आपका कॉन्सेप्ट आगे के क्वेश्चंस के लिए क्लियर होगा। ठीक है, तो ये पढ़ लोगे तो आपका क्वेश्चन अगर आ भी गया तो आप आराम से लिख सकते हो। ठीक है, तो ये बोनस वाले चीज़ है, तो ये पढ़ के रख लो, पर इम्पोर्टेंट मतलब ये है ऐसा आना ही चाहिए, वैसा कोई वो नहीं है, ज़रूरी नहीं है। ठीक है, दूसरा है selection rule. Selection rule most of the time पूछा ही जाता है। ठीक है, ये बोला रहेगा सिलेक्शन रूल, तो फिर उसके आगे बोला रहेगा कि एक्सप्लेन फ्यू रूल्स। ठीक है, कोई भी दो तीन रूल जो भी बोला रहेगा उसको एक्सप्लेन करने बोला रहेगा, <coughs> तो उसको आपको क्या करने का, थोड़ा एक्सप्लेन कर देने का। ठीक है, तो ये पूछा जाता है, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वाला और इसके नीचे वाला। इसके नीचे वाला क्या, इसमें पूछा रहेगा कि एक्सप्लेन करो स्पेक्ट्रोस्कोपी को और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम को, ये दोनों चीज़ें ये साथ में पूछा जाता है मोस्ट ऑफ द टाइम. अगर नहीं पूछा गया तो आपको बोला रहेगा कि भाई ये तो ये स्पेक्ट्रोस्कोपी बताओ क्या होता है, जो कि अपन ने ऊपर पढ़ लिया। उसके बाद अगर दूसरा कुछ पूछा रहेगा तो बोलेगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम बताओ। तो ये क्या बोला कि भाई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम मतलब क्या है, उसमें क्या है क्या नहीं है, वो आप पूरा आपको एक्सप्लेन करने बोलेगा, या तो आपको दोनों पूछ लेगा और उसके बीच का डिफरेंस आपको ऐसा दोनों को साइड बाय साइड लिख, मतलब डिफरेंस बोल रहा हूँ, दोनों को साइड बाय साइड लिख के आपको बताना है इसमें क्या है और इसमें क्या है। ठीक है, ये हो गया है। तो इतना ही है इसमें, ठीक है, तो ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट इसमें है नहीं, तो <clears throat> इतनी सी चीज़ें। दूसरा अपना तीसरा मॉड्यूल है अपना कॉन्सेप्ट ऑफ इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। देखो मैं मैंने पहले बोला फर्स्ट सेकंड मॉड्यूल में से कुछ नहीं आता, ठीक है, मतलब फर्स्ट सेकंड मॉड्यूल में से सिर्फ फर्स्ट मॉड्यूल वेटेज है, सेकंड मॉड्यूल में से कुछ नहीं आता। मतलब आपको पढ़ना है तो उसमें भी इमिशंस है, वो सब दो तीन चीज़ें हैं, और फ्लोरेसेंस है, फिर बाद में उसके एप्लीकेशंस है, उसके लिमिटेशंस है, एडवांटेजेस है, वो वाले हो गए। तो ऐसे दो तीन चीज़ ही है, तो आपको पढ़ना है, नहीं तो फिर आपको मत नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो मैं इतना बोलूँगा आपको, उस पर इतना फोकस मत करो, बाकी की चीज़ें हैं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ज़्यादा वेटेज रखती है, ठीक है। ये लेसन आपको जो भी बोल रहा हूँ, दोनों लेसन मिला के दस मार्क भी नहीं आता टोटल, ठीक है। तो इस पर ज़्यादा फोकस मत करो, मैक्सिमम आएगा तो दस मार्क के लिए आएगा, तो इस पर ज़्यादा फोकस मत करो, जितना बताया उतना ठीक है, आगे की चीज़ें नहीं पढ़ोगे चलेगा, ये बाकी की चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसमें ज़्यादा मार्क्स मिलने के चांसेस है, ठीक है। तो अब अपन तीसरा मॉडल पाएंगे। तो अभी क्या बोलता है कि तीसरा मॉडल बोलता है कॉन्सेप्ट ऑफ इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। इसके अंदर जो है पहला चीज़, ये जो क्वेश्चन मैंने लिखा है ये अभी तक पूछा नहीं गया है टू बी फ्रैंक, बट ये आ सकता है क्योंकि कुछ भी है भाई, कुछ भी हो सकता है एमयू में, ठीक है। तो सीधी सी बात है, आपको ये पहले नहीं पढ़ना है क्योंकि मैंने इंपॉर्टेंट और वेरी इंपॉर्टेंट मार्क नहीं किया इसको, तो आप पहले नहीं पढ़ेंगे इसे। जिसको पास होना है वो अभी तो नहीं पढ़ेगा इसको, ठीक है। जिसने पढ़ के रखा है उसको बहुत अच्छा, मतलब बहुत अच्छी बात है, जिसने नहीं पढ़ा है वो अभी पढ़ेगा नहीं, ठीक है। वो पहले क्या करेगा, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो पढ़ेगा, उसके बाद चीज़ें फोकस करेगा। तो अब देखेंगे कि क्या है भाई, दूसरा क्वेश्चन क्या है मेरा। पहला क्वेश्चन है concept of electrode potential and Nernst equation, ठीक है। तो ये जो है इसमें आपको ये क्वेश्चन पहले तो नहीं पढ़ना है, ठीक है, बाद में पढ़ना है जब नीचे की चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाएगी। तो, तो नीचे क्या क्या दिया है, रेफरेंस इलेक्ट्रोड। तो रेफरेंस इलेक्ट्रोड में आपको दोनों में से एक पूछा रहेगा, या तो सीधा बोल रहेगा रेफरेंस इलेक्ट्रोड के बारे में लिखो और थोड़ा एक्सप्लेन करो, ठीक है। तो एक्सप्लेन में आप कोई भी इलेक्ट्रोड को उठा के लिख सकते हो उसके ऊपर, ठीक है। तो ये हो जाता है ये क्वेश्चन में। बट कभी कभी पूछ लेते हैं कैलोमल इलेक्ट्रोड, ठीक है, और गैस इलेक्ट्रोड भी कभी कभी पूछ सकते हैं। तो मोस्टली आप क्या करो, रेफरेंस इलेक्ट्रोड पढ़ लो, क्या होता है कैसे होता है, और ये दोनों को पढ़ के रख लो, कोई भी एक आया तो आप लिख सकते हो, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इसमें से आता ही है, रेफरेंस इलेक्ट्रोड पूछते ही हैं। इंडिकेटर इलेक्ट्रोड जल्दी नहीं पूछते, मतलब पूछा भी नहीं मोस्ट ऑफ द टाइम। तो आपको अगर पढ़ना ही है <coughs> तो एक बार पढ़ के रख लेना, बट ये जल्दी नहीं पूछते। जो जिसको पहले पास होना है वो रेफरेंस इलेक्ट्रोड पहले क्लियर कर लेगा, ठीक है। वो क्लियर कर लिया, फिर नीचे आएगा वो टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोकेमिकल सेल पढ़ेगा, वो ये दोनों सेल पढ़ के ही ले लेगा, क्योंकि ये कभी कभी पूछेंगे तो मैं गैल्वेनिक, कभी बोले, कभी बोलेंगे इलेक्ट्रोलाइटिक सेल, और कभी पूछेंगे दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है या दोनों के बारे में लिखो, ठीक है, एक्सप्लेन बोथ। तो ये ऐसा भी आ सकता है। तो ये तो पढ़ना ही है और ये पढ़ना है, ये दोनों पढ़ना है आपको, ठीक है। और ये दोनों आप बाद में पढ़ोगे जब ये सब हो जाएगा पढ़ के, ये लेसन के बाकी सारी चीज़ें हो गई, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ ये लेसन की बाकी सारी पढ़ ली तो अभी ये भी पढ़ लेता हूँ, नहीं, पहले आपको सब इंपॉर्टेंट, हर एक मॉड्यूल के Importance पढ़ने हैं, तब जाके एक्स्ट्रा क्वेश्चंस पढ़ने हैं, ठीक है। ये हो गया। तो अभी ये मैंने नहीं बोला पढ़ने हैं, ना ही ये बोला पढ़ने हैं, तो आप पहले क्या पढ़ोगे, ये और ये, ठीक है, क्लियर है। अब आगे जाते हैं। पांचवा क्वेश्चन क्या है, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। तो इसमें जो रिएक्शन सीरीज है वो आपको पढ़ना पड़ेगा और उसको थोड़ा डिफाइन करना पड़ेगा, और सीरीज भी आपको लिखनी पड़ेगी और उसको डिफाइन भी करना है। ये पूछा जाता है कभी कभी, ठीक है। और सीधा पाँच मार्क के लिए आता है, कितना, पाँच मार्क के लिए आता है। तो आपको अगर ईजी है, मतलब ईजी तो है वो चीज़, बस थोड़ा याद रखने में थोड़ा कभी कभी प्रॉब्लम होता है, पर अगर हो जाएगा तो सीधा सीधा मार्क्स है, क्योंकि छोटा सा क्वेश्चन होता है, उसको बना के उसको फटाफट एक्सप्लेन कर दो, खत्म हो जाएगा, ठीक है। फिर गैल्वेनिक सीरीज, ये भी सेम है, दोनों सीरीज, मतलब दोनों सीरीज के बारे में सेम टू सेम तरीके से लिखना है आपको, ठीक है। तो कभी कभी इन दोनों के बीच का मतलब बोल देते हैं कि आ, साथ साथ में उसके बारे में लिखो करके, बट कभी कभी एक एक ही पूछते हैं। तो या तो गैल्वेनिक सीरीज या तो इलेक्ट्रोकेमिकल, ये दोनों में से कोई एक ही आता है। तो पहले आप गैल्वेनिक पढ़ोगे फिर इलेक्ट्रोकेमिकल पढ़ोगे, ठीक है। फिर फैराडे लॉ, ये पूछते नहीं है, ये स्टार्टिंग में नहीं पढ़ना है, सीधी बात है, आप पढ़ोगे लास्ट में, जब सब हो जाएगा फैराडे लॉ स्टार्ट करोगे, फिर ऊपर के जो बाकी के दो क्वेश्चन थे वो पढ़ोगे, कौन से, ये और ये, पहले फैराडे पढ़ के ले लोगे, ठीक है, फिर बाद में करोगे कुछ। तो इसमें अपन ने क्या इंपॉर्टेंट देख लिया कि भाई पहला ये रेफरेंस इलेक्ट्रोड, फिर केमिकल या इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, उसके बाद आपने गैल्वेनिक पढ़ा और फिर इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज पढ़ा, गैल्वेनिक सीरीज और इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। उसके बाद सब इंपॉर्टेंट पढ़ने के बाद आप क्या पढ़ोगे, फैराडे का लॉ, फिर आप पढ़ोगे ये आ, अपना ये, ठीक है, ये ये तो पढ़ा ही है पहले, और फिर बाद में ये पढ़ना है तो पढ़ो, नहीं तो मत पढ़ो, दो भी जो भी आपके ऊपर, ठीक है, आप ऑप्शन में छोड़ सकते हो उसको, क्योंकि आपने बाकी सारी चीज़ें पढ़ ली है, ठीक है, ये हो गया। अब अपन देखेंगे चौथा मॉडल। चौथा मॉडल बोलता है करोजन। अब करोजन में क्या होता है कि भाई ये टॉपिक ज़्यादा वेटेज रखता है, ये और फ्यूल कंबशन, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, पहले Importance ही पढ़ेंगे, सिर्फ बेसिक इंपॉर्टेंस पढ़ेंगे। For example what is corrosion, तो ये आपको बोला जाएगा करोजन क्या होता है, उसको थोड़ा डिफाइन करते हो, तो ये पहले क्वेश्चन में आ सकता है, ठीक है। उसके बारे में आपको बोला रहेगा कि भाई थोड़ा बहुत बताओ, थोड़ा बहुत ये वो, तो आप बता सकते हो। उसके बाद आपको बोला रहेगा, पूछ सकते हैं मतलब कि या ड्राई टाइप का या तो वेट टाइप का करोजन। तो ड्राई में कैसा ऑक्सीडेशन जो होता है वो वाला करोजन, ठीक है। ऑक्सीडेशन मतलब कौन सा, एक्सपोज होता है मेटल, वो वाला करोजन। वेट मतलब क्या, पानी वानी के वजह से, ठीक है, वो केमिकल से एक्सपोज होने की वजह से, तो वो वाले होते हैं वेट में आते हैं। तो ये दोनों टाइप के करोजन में से most of the time dry के बारे में पूछा जाता है, वेट के बारे में एक आध बार पूछते हैं, और वो वेट के टाइम पे कैसे आपको बोला रहेगा कि भाई इसको पूरा का पूरा इलेबरेट करने बोलते हैं उसको एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। तो ये दोनों को ऐसे ही बताते हैं कि भाई इलेबरेट करने के लिए विद एग्जाम्पल के साथ इलेबरेट करने बोलते हैं, ठीक है। ड्राई या वेट करोजन दोनों में से एक। तो आपको अगर पढ़ना है तो ड्राई और वेट दोनों पढ़ लेना। ये दोनों इंपॉर्टेंट इसलिए लिखा है कि दोनों में से कोई एक ही आता है। अभी ऐसा नहीं है कि भाई ये पढ़ लूँगा तो वो आ सकता है या ये पढ़ लूँगा तो ये आ सकता है, ये कोई भी मतलब बोलते हैं ना फिक्स नहीं होता। तो या तो ये आएगा या तो वो आएगा, दोनों में से कोई एक ही आने वाला है। तो आप दोनों पढ़ लो, अच्छी बात है कि ये दोनों में से कोई भी आ गया तो आप लिख सकते हो, ठीक है। थियरी ही है, कोई ऐसा बड़ी चीज़ है नहीं, तो आप रट तो सकते हो या तो समझ के लिख सकते हो, सीधी सी बात है, ठीक है। कोई बड़ी बात है नहीं, थियरी ही है, हो सकता है। और फिर उसके बाद आता है ये टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोकेमिकल करोजन। इसके अंदर मोस्ट ऑफ द टाइम पूछते हैं गैल्वेनिक सेल करोजन, ठीक है। और बाकी सब जल्दी नहीं पूछते, तो पहले आप ये पढ़ लो, फिर बाकी सब चीज़ों पे ध्यान दो। जो आपको ईजी लग रहा है कि यार ये भी तो देख लेता हूँ मैं, यार ये पढ़ लो का फटाफट हो जाएगा, कर लेने का फटाफट, ठीक है। ज़्यादा सोचने का नहीं, पढ़ सकते हो पढ़ लेने का, लिपटा देने का। जितना ज़्यादा आप पढ़ लोगे, जितना ज़्यादा आपके दिमाग में रहेगा उतना बहुत अच्छा है। बट एंड मोमेंट में पढ़ रहे हो तो वही पढ़ो जो आपको याद हो सकता है फटाफट और ज़्यादा आपको टेंशन नहीं, स्ट्रेस नहीं, ठीक है। तो आप पहले पढ़ोगे ड्राई, फिर वेट, फिर बाद में केमिकल करोजन के बारे में, इलेक्ट्रोकेमिकल करोजन के बारे में पहला गैल्वेनिक सेल पढ़ोगे, उसके बाद का देखोगे आप ये कॉन्सेंट्रेशन सेल या तो पिट पिटिंग करोजन, ठीक है, ये पढ़ोगे, फिर बाद में दोनों को छोड़ सकते हो बाकी का। तो ये दोनों तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। पहले कौन सा दोनों, वेट और ड्राई, उसके बाद केमिकल इलेक्ट्रोकेमिकल में आप कोई भी एक पढ़ सकते हो, ठीक है। उसके बाद ये आता है factor influencing rate of corrosion. तो ये पूछते हैं पाँच मार्क के लिए या चार मार्क के लिए, ठीक है, कि भाई बताओ कौन से फैक्टर्स की वजह से करोजन में इफेक्ट पड़ता है या होता है, जो भी है, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करने बोलते हैं और कुछ कुछ फैक्टर्स बोलते हैं, बताओ उसके बारे में। तो सीधी सी बातें बता सकते हैं, ईजी है। तो मेन पेन पॉइंट्स लिखने का कभी भी याद रखो, मेन पॉइंट्स लिखने का, उसके बाद उसको एलेबरेट करने का, ठीक है। उसके बाद method of decrease the rate of corrosion, मतलब मेथड क्या, कैसे प्रिवेंट करते हो आप, मतलब प्रिवेंट भी नहीं, कैसे उसको स्लो करते हो करोजन को, ठीक है, एकदम स्लो होता है प्रोसेस, किस तरह से। तो कौन सा होता है, कैथोडिक प्रोडक्शन होता है जिसमें आप सेक्रीफिशियल एनोड लगाते हो या तो इम्प्रेस, फिर करंट मेथड होता है। तो ये इसमें से कभी भी कैथोडिक प्रोटेक्शन पूछेगा आपको, विथ एग्जाम्पल बोल देगा बताने के लिए, या तो सीधा सीधा बोलेगा कि सेक्रीफिशियल एनोड के बताओ। तो मोस्ट ऑफ द टाइम आप मेथड ऑफ जो डिक्रीज करने के लिए करोजन, इसमें आपको यही पूछेगा कि भाई कैथोडिक बोलेगा या तो एनोड एनोडिक बोलेगा, ठीक है, दोनों में से कोई एक आने वाला है, दोनों कभी आएगा नहीं। तो सीधी सी बात है, आपको ये पढ़ना पड़ेगा। तो ये वही टॉपिक्स है जो आपको पढ़ने ही पड़ेंगे ताकि आप स्कोर कर पाओ, सीधी बात है, ठीक है। ऐसा आप करोगे कि भाई ये भी एक पढ़ लेता हूँ ना यार, एक छोड़ देता हूँ, तो प्रॉब्लम ये हो जाता है कि यही दो टॉपिक है ही ये चीज़, इस चीज़ में, तो या तो वो आएगा या तो ये आएगा। आप इस पर मतलब फिफ्टी फिफ्टी प्रोबेबिलिटी खेलने वाले हो, सीधा गैम्बलिंग हो रहा है, सीधा ठीक है। तो आप क्या करो, पढ़ लो, ज़्यादा कुछ नहीं, थियरी ही है, ज़्यादा टेंशन नहीं लेने का, थियरी है, जितना हो सके उतना दिमाग में रहेगा, जितना आप पेपर पे उतार सकते हो, ठीक है। तो पढ़ लेने का एक बार। तो कैथोडिक और एनोडिक ये दोनों पढ़ लो। उसके बाद मेटल कोटिंग, इसमें आता है टिनिंग और एक गैल्वेनाइजिंग, तो ये दोनों भी आपको विद डायग्राम पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्यों, क्योंकि इसमें से एक ना एक आता है, ये अगर आया तो ऊपर वाला नहीं आएगा, ऊपर वाला आया तो ये मोस्टली नहीं आता है, पर ये आता ही है दोनों में से एक, ठीक है। तो ये कर लिया तो आपको इंपॉर्टेंट क्या हो गया, ये क्वेश्चन हो गया, ये क्वेश्चन हो गया, ये तो आप रेट तो, तो मतलब दो मिनट देख के हो जाएगा, और फिर ये दोनों हो गया। तो चार पांच क्वेश्चन ही है इस लेसन में, पूरे लेसन में। उसके बाद आता है अपना लास्ट, मतलब सेकंड लास्ट लेसन आता है, मॉड्यूल आता है, वो है अपना green chemistry and synthesis of drugs. तो ये लेसन में मोस्ट ऑफ द टाइम मतलब आपको सिर्फ इतना ही पूछा जाएगा, ग्रीन Chemistry के बारे में बताओ और इसका सिग्निफिकेंस, और फिर उसके बाद में प्रिंसिपल रहेंगे, ठीक है, यही सब है इसके अंदर। फिर ड्रग्स में दो तीन ड्रग्स है जो इंपॉर्टेंस है, जो सिंथेसिस के लिए बोलते हैं मोस्टली, और बाकी सब नहीं पूछा जाता, ठीक है। तो बता दूंगा, उतना कम से कम करके जाना। तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, पहला व्हाट इज ग्रीन Chemistry. तो पहला तो हर एक लेसन का बेसिक जो स्टार्टिंग का पॉइंट होता है, जैसे कि जैसे आप लोगों ने स्टार्टिंग देखा व्हाट इज स्पेक्ट्रोस्कोपी, तो वो भी यही लेसन की तरह green chemistry, what is green chemistry, उसका सिग्निफिकेंस क्या है, तो वो सारी चीज़ें पढ़नी है स्टार्टिंग में, क्योंकि ये सारे टॉपिक्स फर्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन में पूछते ही है, या तो कोई भी लेसन का आएगा फर्स्ट क्वेश्चन में इंट्रोडक्शन वाले चीज़ पूछ लेते हैं, ठीक है। ये हो गया। फिर प्रिंसिपल बोल रहेगा, अभी इसमें बारह कुछ प्रिंसिपल्स है, ठीक है। तो उसमें से आपको बोला रहेगा कि भाई छः कुछ प्रिंसिपल्स को लिस्ट डाउन करो और उसको एक्सप्लेन करो, इलेबरेट करो। तो आप क्या करोगे, कुछ प्रिंसिपल्स लिख दोगे कि भाई ये प्रिंसिपल ऑफ ग्रीन Chemistry ये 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 है, आपको पूछा रहेगा कुछ कितना तो बोला रहेगा कि छः बताओ या जितना भी बताओ, फिर उसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो आप उसको एक्सप्लेन करोगे, पहले तो लिखोगे ये ये प्रिंसिपल है, फिर उसको एक्सप्लेन करोगे। और अगर ऐसा नहीं पूछा है तो आपको सिर्फ बोला रहेगा कि भाई ये प्रिंसिपल है, इसको एक्सप्लेन करो, ठीक है। तो उसमें से ये सारे प्रिंसिपल्स मैं बता लिख के रखा हूँ, ये सारे प्रिंसिपल्स हैं। तो उसमें से इंपॉर्टेंट क्या है, प्रिवेंशन ऑफ वेस्ट, ठीक है। उसके बाद है design safe chemical and products, फिर आता है एनर्जी एफिशिएंसी। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है और मोस्ट ऑफ द टाइम पूछी जाती है, और बाकी सबका इतना इंपॉर्टेंस नहीं है, बट फिर भी फिर भी आपको पढ़ना पड़ेगा कम से कम छः, कम से कम छः पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आपको कल को पूछ लिया प्रिंसिपल ऑफ ग्रीन Chemistry, फिर explain six of those principles, तो आपको लिखने पड़ेंगे, तो इसलिए छः कम से कम पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद अभी सिंथेसिस ऑफ ड्रग्स, जो कि अभी इसमें बोला है कौन सा ड्रग्स, तो इसमें दिया है कि भाई इंडिगो दिया है, एडिपिक एसिड दिया है, फिर इब्यूप्रोफीन लिखा है, फिर कार्बिल लिखा है, फिर बेंजीनोडायजोल लिखा है, फिर बेंजाइल अल्कोहल लिखा है। फिर ये सारों में से, इन सारों में से आपको तीन पढ़ना है कम से कम, वो है अपना थर्ड, फोर्थ और सिक्स्थ। ये अपना इम्पोर्टेंट है, ठीक है, ये पढ़ना ही है आपको, क्योंकि इन सब में से एक आ सकता है मोस्ट ऑफ द टाइम, मतलब या तो स्टार्टिंग के क्वेश्चन आएगा या तो ये सब आएगा, ठीक है। इतना बड़ा मतलब इसका पूछा नहीं जाता, इसमें से कौन सा आता है, या तो स्टार्टिंग के क्वेश्चन में से एक आ जाएगा जो मैंने बताया प्रिंसिपल, या तो सिंथेसिस में से एक आ जाएगा, ठीक है। और फिर आता है अपना न्यूमेरिकल और एटॉमिक एटम इकोनॉमी, ये एक आ सकता है। ये एक numerical most of the time मतलब बोलते हैं ना, या तो एक थियरी एक न्यूमेरिकल आता है तो ये दोनों थियरी आ जाता है, ठीक है, वैसा है। तो न्यूमेरिकल एक फॉर्मूला है छोटा सा, उतना सा याद कर लो, सिर्फ पुट करना है और आंसर निकालना है, ठीक है। तो ईजी है वो, और एक बार देख लोगे तो आपको याद हो जाएगा, ज़्यादा टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बायोफ्यूल जैसा, फ्यूल एंड कंबशन जैसा न्यूमेरिकल नहीं है, ईजी है। फ्यूल एंड कंबशन वाला भी ईजी है, पर उसमें कैसा मल्टीपल प्रॉब्लम, मतलब मल्टीपल ये वो है फार्मूलाज है, तो आपको याद करने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा। तो दो टाइप के न्यूमेरिकल देख लो, तीसरा मत देखो चलेगा, या तो तीनों देख लो यार, तीनों ईजी है फॉर्मूला ये थोड़ा सा एक आध घंटा बैठ जाओगे फॉर्मूला थोड़ा लिख के प्रैक्टिस करोगे ना, हो जाएगा, और वो डायरेक्ट मार्क्स मिलता है, कटता नहीं कहीं मार्क्स, ठीक है। थ्योरी में कट जाएगा, वहाँ नहीं कटेगा। ये हो गया। अब आपको बोला जाएगा बायोडीजल और ये वाला एक, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब पूछा गया था पिछले बार, तो इसमें मैंने मार्क करना शायद रह गया मेरे से, बट ये आपको पढ़ना पड़ेगा। तो पढ़ना कौन सा कौन सा क्वेश्चन है एकदम इंपॉर्टेंट मैं बता देता हूँ। पहला पहला क्वेश्चन है आपको जो पढ़ना है वो है प्रिंसिपल, ठीक है, प्रिंसिपल। उसके बाद आपको पढ़ना है ये biodiesel and explain the transistorization transesterification method of this synthesis. तो ये जो है डीजल का सिंथेसिस होना, बायोडीजल का सिंथेसिस, ये आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, ये वाला। उसके बाद आपको ये न्यूमेरिकल देखना है, फिर बाद में ये दोनों, ये तीनों में से कोई भी एक पढ़ना है, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा। तो इतना ही है इसमें से इंपॉर्टेंट। तो मैंने पहला क्या प्रिवेंशन, प्रिवेंशन बोल रहा हूँ, प्रिंसिपल। उसके बाद आपको बनेगा trans transesterification method of biodiesel, ठीक है। और फिर आपको इसके बाद पढ़ना है एटम इकोनॉमी, उसके बाद आपको पढ़ना है सिंथेसिस ऑफ ड्रग्स, जिसमें से तीन इंपॉर्टेंस मैंने मार्क किए हैं। ये हो गया अपना ग्रीन Chemistry. अब आता है last module, fuel and combustion. Fuel and combustion में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम किधर आती है मालूम है कि इसमें थियरी कम है, थियरी भी है अच्छी खासी और न्यूमेरिकल भी अच्छी खासी, कम मतलब नहीं बोल सकते, ठीक ठाक थियरी भी है, ठीक ठाक न्यूमेरिकल भी है। तो मैं बोलूँगा आप ज़्यादा करके न्यूमेरिकल में ध्यान दो, ठीक है, क्योंकि वो डायरेक्ट स्कोरिंग मार्क्स है, आपको सीधा फॉर्मूला लिखना है, थोड़ा सा समझना पड़ेगा क्वेश्चन को, फॉर्मूला है, आंसर है, ख़त्म, ज़्यादा टेंशन नहीं है इसमें।
ठीक है। तो सीधी बात है, आपको उस पर ही ध्यान दो ज़्यादा करके न्यूमेरिकल। मैं अभी भी बोलूँगा फ्यूल एंड इसके फ्यूल एंड कंबशन के टॉपिक में से आप ज़्यादा करके न्यूमेरिकल पे ही ध्यान दो, सीधा स्कोर ख़त्म ख़त्म, सीधा पास होके निकल जाओगे, ईजीली निकल जाओगे, टेंशन भी नहीं, ईजीली निकल जाओगे, ठीक है। तो ज़्यादा फोकस करना न्यूमेरिकल्स पे इसमें, यही एक लेसन है जिसमें न्यूमेरिकल है ज़्यादा, ठीक है। बाकी तो वो एटम इकोनॉमी ही था और कुछ नहीं था, ठीक है। तो ये एक न्यूमेरिकल ज़्यादा आता है तो ये पढ़ लेना, ठीक है। तो बताता हूँ क्या क्या है इंपॉर्टेंट। तो पहला तो डिफाइन वाला फ्यूल व्यूल जो भी है उसके प्रॉपर्टीज़ है वो सब, फिर एनालिसिस ऑफ फ्यूल वो हो गया। तो ये तीनों एक साथ पढ़ लेना, छोटा सा थियरी है, एक साथ पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट इतना नहीं है पर पढ़ के रखोगे कल को पूछ लिया कि भाई फ्यूल के बारे में थोड़ा बता दो तो लिख सकते हो, ठीक है। तो ये ऐसे ही पढ़ना है आपको। और फिर जो अच्छे से एकदम पढ़ना है, अच्छे से मतलब ये पढ़ना है, थोड़ा दिमाग में रखना भाई, ऐसा नहीं कि रख कर बस पढ़ लिया भूल गए, वैसा नहीं, थोड़ा रखना दिमाग में। उसके बाद आता है अपना कैलकुलेशन पार्ट, जिसमें आपको ग्रॉस कैलोरीफिक वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ठीक है, और नेट निकालना पड़ेगा, ग्रॉस और नेट दोनों। उसमें क्या एक लो कैलोरीफिक वैल्यू बोलते, उसी चीज़ को बोलते हैं लो और फिर हाई, ठीक है। तो डिलॉन्ग्स मेथड से करते हैं, उसके फॉर्मूले से करते हैं हम लोग। सीधा सीधा आपको पूछा रहेगा, ये ये दिया रहेगा, सीधा उसके फॉर्मूला डालो, आंसर निकालो, खत्म, इतना ही है। आप फिर भी ज़्यादा करके क्या करो, क्वेश्चन पेपर उठा लो, उसमें से सम्स उठा लो, और चाहिए तो उसके टाइप्स के जो आपके सिखाए रहेंगे या जो भी है उसके अंदर से देख लो कि भाई इसका फॉर्मूला कैसा है, इसको अप्लाई, अप्लाई कैसे करते हैं और क्या क्या लिखना रहता है, उतना सा याद कर लो। आपका पूरा न्यूमेरिकल पाँच मार्क का सीधा कहीं नहीं गया, चार पाँच लाइन में आंसर आ गया, खत्म। थियरी आपको चार पेज का लिखना का ज़रूरत नहीं, कुछ नहीं, चार पेज मतलब तीन चार पेज लिखने की ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं, आप सीधा सीधा मार्क्स आपको मिल जाएगा, ठीक है। एक ही हो गया। फिर एक होता है अप्रॉक्सीमेट एनालिसिस ऑफ कोल, इसमें आपको मॉइस्चर ढूंढने बोलेगा, वोलेटाइल मैटर बोलने, ऐश और फिक्स कार्बन, ये वाला फॉर्मूला होता है। मतलब इसका एक होता है, ये फॉर्मूला दिया रहेगा, उसके हिसाब से आपको ढूंढना रहेगा, सबका सब दिया रहेगा, मतलब आपको याद करना रहेगा, आपको इक्वेशन दिया रहेगा, उसके अंदर क्वांटिटीज दी रहेगी, कितना चीज़ क्या है, उसके हिसाब से आपको निकालना रहेगा आंसर, ठीक है। तो पहला तो ये हो गया ऊपर वाला कैलोरीफिक वैल्यू वाला, उसके बाद ये हो गया एनालिसिस ऑफ कोल। तो ये वाले और ये वाले में से दोनों में से कोई एक आता है। दूसरा वाला कौन सा, अल्टीमेट एनालिसिस ऑफ कोल, ये प्रॉक्सिमेट हो गया, ये अल्टीमेट हो गया। अल्टीमेट और इसमें से कोई भी एक पूछते हैं, दोनों नहीं आएगा, ठीक है। कैलोरीफिक वैल्यू आएगा और इन दोनों में से कोई एक आएगा, ठीक है। तो दोनों में से कोई एक आएगा तो इसका मतलब ये नहीं कि भाई कोई भी एक तुक्का मार के पढ़ लेता हूँ, नहीं, मैं बोलूँगा रेकमेंड करूँगा तीनों न्यूमेरिकल कर लो, ताकि आपको तीनों अगर दोनों दो आ गए, दो मतलब दो तो आने ही है, आ गए तो आप दोनों के दोनों लेके दस मार्क लेके साइड उधर ही साइड हो गया आपका।
दस मार्क गायब, आपके पास है दस मार्क्स। अब आपको लाने कितने और चौदह, थियरी लिख दो, कुछ भी कर लो यार, दस मार्क चौदह मार्क तो मिलने ही मिलने हैं, ठीक है। तो ईजीली चौबीस तो कहीं नहीं गया आपका मार्क्स, फिर भी मैं चौबीस सौ ऐसे ही बोला पासिंग के लिए, बट आपको तीस मार्क ऐसे ही मिल जाएगा अगर आप न्यूमेरिकल्स कर लोगे और थियरी अच्छे से कर लोगे तो थोड़ी बहुत, ठीक है। तीस मार्क कहीं नहीं गया आपका, पासिंग तो कैसे नहीं, मतलब पासिंग तो गया ही नहीं कहीं पर, फिर आप चालीस तो स्कोर कर ही सकते हो आराम से, ठीक है, अगर तो आप जो थियरी बताए उतना करके जाओगे तो। तो ये दोनों में, इसमें मोस्ट ऑफ द जो अल्टीमेट है उसमें मोस्ट ऑफ द टाइम पूछते हैं आपको कि भाई सी और एच का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो बताओ, परसेंटेज कितना है वो, या तो फिर पूछेंगे नाइट्रोजन एंड सल्फर का, ठीक है, ऐसा आता है ये। ये हो गया। तो ये तीनों आपको पढ़ना है, तीनों न्यूमेरिकल पढ़ना है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। सॉल्व एग्जाम्पल करो, पेपर उठाओ, उसमें से उठा लो, कर लो, हो जाएगा। अब उसके बाद आता है अपना calculation of quantity of air. ये अकेला आता है न्यूमेरिकल, इसमें और कुछ नहीं पूछेंगे, सिर्फ सीधा लिखा रहेगा ये ये ये, इसके लिए इतना बर्न करने के लिए जो एयर क्वांटिटी लगेगी वो ढूंढ के दिखाओ, इसमें और कुछ नहीं पूछा रहेगा, ठीक है। ये सीधा सिंपल, ये चार क्वेश्चन है, चार में से दो आते ही हैं, तीन आ सकते हैं, दो आते ही हैं कंपलसरी। दस मार्क्स से बारह मार्क्स कहीं नहीं जाएगा, दस मार्क्स से बारह मार्क्स के लिए आते ही आते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अब रिफाइनिंग ऑफ पेट्रोलियम, तो ये मोस्टली पूछते नहीं है, ये प्रोसेस है कैसे होता है वो, तो ये आपको अगर पढ़ना है पढ़ सकते हो, पर मोस्ट ऑफ द टाइम पूछते नहीं है, ये लास्ट से पढ़ना, ये मतलब पहले जो इंपॉर्टेंट मैंने मार्क किए है वो पढ़ लो, उसके बाद से जो एक्स्ट्रा आप पढ़ना चाहते हो कि भाई थोड़ा और पढ़ लेता हूँ, कल को इसमें से आ गया तो मैं लिख पाऊँगा, तो उसके हिसाब से ही पढ़ लिया करना। पर ये सब जो नीचे वाला है वो सब बताने से पहले जो इंपॉर्टेंट है वो बता देता हूँ। इंपॉर्टेंट है octane number for petrol, knocking in combustion engine, ठीक है, एंटी नॉकिंग एजेंट्स और सीटेन नंबर ऑफ डीजल और ये ऑक्टेन और सीटेन का डिफरेंस। ये चार टॉपिक है, ये थियरी में इतना ही है जो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। बाकी तो न्यूमेरिकल गया, थियरी में इतना इंपॉर्टेंट है। और दूसरा इंपॉर्टेंट क्या है, ये दोनों चीज़, रिफाइनिंग ऑफ पेट्रोलियम और explain power alcohol along with it advantages, ठीक है। तो पहला तो आप ये चार पढ़ लोगे और ऑक्टेन और सीटेन नंबर का डिफरेंस तो इसी में से आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये इतना पढ़ लिया आपने ऑटोमेटिकली, ये क्वेश्चन ऑटोमेटिकली हो जाएगा आपका, इतना पढ़ लोगे तो, ठीक है। पांच क्वेश्चन खत्म हो गए, छठा ये दोनों बाकी है, बाद में पढ़ लेना, पहले न्यूमेरिकल कर लो, ये क्वेश्चन कर लो, खत्म, ठीक है। तो अपन थोड़ा समराइज करते हैं ये लेसन को वापस से। क्या, पहला आप न्यूमेरिकल कर लोगे चारों, कौन से कौन से भाई, कैलोरीफिक वैल्यू वाले, फिर अप्रॉक्सीमेट और अल्टीमेट एनालिसिस, और उसके बाद अपन निकालेंगे कि क्वांटिटी ऑफ एयर वाला। तो ये चारों न्यूमेरिकल आप करोगे। जिसको पास होना है ना, मैं उसको पहले बोल रहा हूँ, ये डायरेक्ट कर लो आप, कहीं नहीं आपका बारह मार्क कहीं नहीं जाएगा। अगर तीन, तीन, तीन आ गए तो पंद्रह मार्क कहीं नहीं गए, अगर दो आ गए तो बारह या दस मार्क के लिए आएंगे, ठीक है। तो उतना मार्क्स आपका कहीं नहीं जाएगा, आप सीधा पास हो जाओगे।
वो मतलब न्यूमेरिकल से पास नहीं होगे वो उसके, और फिर थियरी आपने जो मैंने बताया वो पढ़ लोगे, सीधा क्लियर है, चौबीस मार्क्स कहीं नहीं गए, आप थर्टी फाइव के ऊपर ले आओगे, जितना इतना सा Importance पढ़ के जाओगे ना, सिर्फ थर्टी फाइव मार्क्स प्लस लाओगे, सिर्फ जो I am P mark की है उतना पढ़ के जाओगे तो ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट भी पढ़ लोगे, I am P भी पढ़ लोगे तो आपका चालीस मार्क के ऊपर आपको पैंतालीस मार्क कहीं नहीं जाएगा। बट फिर उसके बाद आप कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़ लोगे तो आप फिफ्टी फिफ्टी फाइव क्रॉस कर सकते हो, ठीक है, ईजीली। पर जितना बताया उतना तो पढ़ लेना, उतना तो आएगा ही आएगा, ठीक है। तो इतना ही है ये लेसन में, इतना ही पढ़ना है, ठीक है। होप से यार आपको Importance समझा होगा। प्लीज़ जो मैंने बताया उतना कर लो, आपका पासिंग मार्क्स निकल जाएगा, प्लस स्कोरिंग भी निकल जाएगा, ठीक है। तो होप सो समझा होगा। Thank you for watching and have a nice day and best of luck for your exams. Thank you.